हाई फ्रेंड्स अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं नोटबंधी का असली मकसद बैंकों के निठले कर्मचारियों को कुछ काम देना था कहते हैं जेटली नोटबंधी करने की एक के बाद एक कई वजहे बताने वाले वित्तमंत्री अरुन जेटली ने उसकी आज एक और वजह बता दी उनका कहना है कि पिछली वाली सारी वजहों को भूल जाओ नोटबंधी की असली वजह वो है जिसमें अब बताने जा रहा हूँ बगल में दभी 20-25 फाइलों को मेज पर रखते हुए जेटली जी बोले नोटबंधी की असली मकसद एक ही थी और वो था सरकारी बैंकों के एमपलोई से काम कराना बस और कुछ नहीं अच्चली मुझे काफी समय से शुकायत ही मिल रही थी कि बैंक कर्मचारी सारा टाइम बैठे सॉलिटेर खेलते रहते थे तो मैंने कहा कि मैं खिलाओंगा तुम्हें सॉलिटेर उन्होंने कुटल धंग से मुस्कराते हुए कहा इधर जेटली जी ने ये कहा और उधर सरकारी बैंकों के कर्मचारी बुरी तरह से विदग गए अखिल भात ते सरकारी बैंक कर्मचारी संग्याने की अभास बकस ने उसे दुनिया के सारी बैंक कर्मचारीों का अफमान बताया है अभास बकस के अध्यक्ष मनोहर मित्तल ने जेटली जी पर निशाना साते हुए का वो अभी अभी बिमारी से उठके आये है इसलिए हम कुछ उल्ठा सीधा नहीं बोलना चाहते लेकिन उन्हें भी ये नहीं भूलना चाहिए कि उनका खाता भी सरकारी बैंक में ही है जो भी वजब बताएगा वो उनसे पूछ कर ही बताएगा